नमस्कार दोस्तों, हमारे Kisan dairy farm चैनल में आपका स्वागत करते हैं। इस video में हम बात करने वाले हैं कि जो dairy farm है, पशुओं के dairy farm है, वो ज़्यादातर फेल क्यों हो जाते हैं या घाटे में क्यों चले जाते हैं। पूरी जानकारी आपको इस video में बताएंगे कि dairy farming business fail होने का सबसे बड़े कारण क्या है और उन समस्याओं का समाधान कैसे किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये video उन भाइयों के लिए होने वाला है जो dairy farm का बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, छोटे लेवल पे हो या बड़े लेवल पे, या पहले से ही dairy farm का बिज़नेस उन्होंने स्टार्ट किया हुआ है और उनका जो बिज़नेस है वो घाटे में जा रहा है और प्रॉफिट में नहीं जा रहा है। तो ये पूरी जानकारी आपको देंगे इसका क्या कारण है और उन समस्याओं का क्या समाधान किया जा सकता है। तो सबसे पहले अगर दोस्तों बात करें, जो dairy farm का बिज़नेस है वो ऐसा बिज़नेस है दोस्तों कि बिना एक्सपीरियंस के आप इसको स्टार्ट नहीं कर सकते या पहले आपको इसके लिए ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। तो सबसे पहला जो dairy farming business का फेल होने का कारण है वो एक्सपीरियंस है दोस्तों। उसको जैसे बिज़नेस की आपको नॉलेज नहीं होती है, बिना नॉलेज के बिज़नेस स्टार्ट कर देते हो, जिसमें आपको इसमें dairy farm आपका बिज़नेस फेल होगा ही होगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करें तो एक्सपीरियंस की, आपको एक्सपीरियंस ऐसे आएगा कि जैसे अगर आप पहले से पशु रख रहे हैं तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा है, और आप जो बाकी के आपके नज़दीक कोई dairy farming business पहले से ही कोई कर रहा है तो आप उनसे पहले जाके बातचीत करें, देखें कि वो कैसे पशुओं का रख रखाव करते हैं, कैसी नस्ल की फसलें उनके पास पशु हैं। ये सारी चीज़ें आपको उनसे बातचीत कर लेनी है कि क्या उन, क्या उनको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है या वो क्या कर, क्या परेशान, परेशानी उनको सामना करना पड़ रहा है। तो पहली चीज़ ये है कि आपको इसके लिए पहले नॉलेज ले लेनी है पूरे अपने नज़दीकी डेयरी फार्मों में जाके कि क्या उनको समस्याओं का सामना करना पड़ता है, वो कैसे पशुओं का रख रखाव करते हैं और किस नस्ल के पशु उनके पास हैं। तो ये चीज़ें आपको देख लेनी है। सबसे पहले तो आपका एक्सपीरियंस ही आपको, आपको नॉलेज पूरी होनी चाहिए dairy farming business के लिए। दूसरे जो मेन चीज़ है दोस्तों, इसमें आपको क्या है कि जो पशु की नस्ल है वो आपको बिल्कुल देख के लानी है। अच्छी नस्ल के पशु आप खरीदें, क्योंकि कोई भाई जैसे डेयरी फार्म शुरू करता है तो स्टार्टिंग में बिना बिना नॉलेज के कोई भी नस्ल का पशु लेके आ जा, आ, आ जाता है, जिसे दूध की जो प्रोडक्शन है वो कम होता है पशु में, तो उसके कारण डेयरी फार्म घाटे में चला जाता है। तो अच्छे फसल के नस्ल के आप पशु लेके आएँ, जिससे आपका ये है कि डेयरी फार्म लॉस में नहीं जाएगा। तो सबसे बड़ी दूसरी जो चीज़ होती है दोस्तों वो आपकी होती है कि आपका जो मैनेजमेंट है वो रख रखाव का तरीका है वो गलत हो सकता है बिना एक्सपीरियंस के। तो रख रखाव कैसे होता है कि दोस्तों, जैसे पशुओं का आपको हर टाइम खाने पीने का, पानी पिलाने का, सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि किस तरह के आप फीड उनको खिलाते हैं। ये भी आपको देखना पड़ेगा कि जैसे पशु में कैल्शियम की कमी ना हो, क्योंकि आप दूध का जो प्रोडक्शन करते हैं दुधारू पशुओं के लिए दोस्तों जो कैल्शियम है, मिनरल मिक्सचर है, उनकी पूर्ति हर टाइम होनी चाहिए। जैसे या हरे चारे से भी करते हैं या इसके अलावा आप कुछ मेडिसिन, कुछ कैल्शियम वगैरह भी देते हैं, वो आपको टाइम टू टाइम देनी है। आप किसी भी पशु केंद्र में जाके डॉक्टर से मिलके उनसे बात कर सकते हैं कि कौन सी जो दवाइयाँ हैं, कौन सी जो कैल्शियम्स हैं वो पशु को देनी चाहिए दुधारू पशुओं को। और ये सबसे मेन चीज़ है कि दोस्तों आपको पशुओं के डाइट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, रख रखाव का ध्यान रखना है। आपका जैसे दोस्तों आपका सबसे मेन एक दिक्कत आती है पशु में, जैसे रिपीटेशन की प्रॉब्लम आती है, जो आपके पशु है वो जल्दी गाभिन नहीं होते हैं, उसके भी बहुत सारे कारण है, जैसे मिनरल मिक्सर की कमी होना, कैल्शियम की कमी होना, इस कारण से वो जल्दी गाभिन नहीं होते हैं और बार बार रिपीट होता है। तो इसके लिए भी आपको बहुत बड़ा ध्यान रखना है। टाइम टू टाइम जो पशु को है वो अपने पशु डॉक्टर से बात करके वही आपको मेडिकेशन पशुओं के लिए और वही कैल्शियम, वही मिनरल मिक्सर आपको स्टार्ट कर देना है और ताकि आपका पशु जल्दी गाभिन हो जाए। और दूसरी बात हम बता दें आपको, पशुओं में नॉर्मली दोस्तों एक रोग आ जाते हैं, थनैला रोग आ जाता है जिससे पशु ख़राब हो जाता है। ये भी एक बहुत बड़ी समस्या हमें डेयरी फार्मों में देखने को मिलती है, क्योंकि ज़्यादा पशु होने के कारण दोस्तों उसमें क्या होता है कि आप अपने डेयरी फार्म का जो रख रखाव है वो अच्छे से नहीं कर पाते हैं। साफ़ सफाई का सबसे बड़ा मेन मुद्दा है दोस्तों। साफ़ सफाई के लिए भी आपको सबसे मेन आपको अपने डेयरी फार्म में ध्यान देना है, ताकि साफ़ सफाई ना होने के कारण ही तरह तरह के जो जीवाणु कीटाणु है वो पशुओं के जहाँ पे बांधते हो वहाँ पे हो जाते हैं, जिसके कारण वो कि पशुओं को नुकसान पहुँचाते हैं और पशुओं में आपका थनैला रोग आ जाता है। तो उसके लिए भी तरह तरह के पाउडर, कीटनाशक दवाइयाँ आती है, वो आप टाइम टू टाइम छिड़काव करते रहें, जिसमें पशुओं में इस बीमारी का सामना ना करना पड़े। <clears throat> सो इसके बाद जैसे अगली बात करते हैं दोस्तों, आप जब भी कोई पशु लेके आते हैं तो हमेशा आपको अच्छे अच्छे तरह के सीमन पशु में रखवाने चाहिए, ताकि जो आप नस्ल सुधार पे काम कर सके। क्योंकि जैसे आपकी अच्छी बछड़ी तैयार करते हैं, अच्छे उनके बच्चे तैयार करते हैं, तो वो आपको भविष्य में एक अच्छा प्रॉफिट दे के जाएंगे। तो ये चीज़ आपको सबसे मेन ध्यान रखना है कि आपको जो है नस्ल सुधार पे ध्यान रखना है। थोड़ा आपका खर्चा ज़्यादा होगा दोस्तों सीमेंस का, पर उसमें एक ही भविष्य में आपको ये आपका जो डेयरी फार्म है बिज़नेस को सक्सेसफुल बनाने में एक अहम कदम रहेगा। तो ये चीज़ आपको बड़ी ध्यान रखनी है। इसके बाद अगर हम जैसे दोस्तों अगली चीज़ की बात करें कि आपके पास खुद की ज़मीन है, तो कोशिश करें कि आपके पास खुद की ज़मीन होनी चाहिए, क्योंकि ये दोस्तों अगर आप किराए पे लेके ज़मीन पे करते हो तो ये एक एक्स्ट्रा खर्च ही होता है। आपके पास अपने खुद के खेत हैं, वो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपके पास जो सूखे चारे का, जो हरे चारे का प्रबंध है वो अपने आपके घर से ही हो जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा इसमें प्लस पॉइंट है। अगर फिर भी अगर आपके पास नहीं है दोस्तों, अपना खेत नहीं है, अगर आप सूखा चारा हरा चारा परचेज़ करते हो, जैसे सूखा चारा आप खरीदा खरीदारी करते हो, तो वो आपको ऐसा करना है कि जो फसल का टाइम आता है, जिस टाइम आपको ये चारा, ये कि सूखा चारा जहाँ आपको मिलता है दोस्तों, वो आपको जो सीज़न होता है उसी टाइम में, फसल के सीज़न में ही आपको इकट्ठा पूरे साल का खरीदारी कर लेनी है। क्योंकि जैसे दोस्तों आप बाद में ख़रीदारी करते हो ऑफ सीज़न में, तो उस टाइम चारा मिलता नहीं है, तो वो आपको महंगा मिलता है, वो भी एक बहुत बड़ा नुकसान है। तो ये चीज़ें आपको बड़ी ध्यान रखनी है दोस्तों कि जैसे ही आपका खुद का खेत है तो आपके लिए वो बेस्ट है, अगर खेत नहीं है तो आपको जो सूखा चारा है वो आपको जो सीज़न होता है फ़सल का, जो सीज़न के टाइम पे आपको पीक सीज़न के टाइम में आपको जो सूखे चारे की ख़रीदारी एक साथ कर लेनी है। दूसरी चीज़ जो नुकसान होने का बड़ा कारण है वो है कि जैसे लोन लेके बिज़नेस स्टार्ट करते हो दोस्तों, आपके पास पैसे का ज़्यादा होता नहीं है तो ज़्यादातर आपकी जो राशि है पैसे की, जो आपका प्रोडक्शन है दूध का बिक के जो प्रॉफिट आता है वो पूरा आपका लोन में चला जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि आपके पास पैसे की कैपिटल नहीं है, आपके घर की जेब से पैसा आपका पूरा नहीं लग रहा, आप बैंक से लोन लेके स्टार्ट करते हो तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है। पर इसके लिए क्या है कि आप एक चीज़ कर सकते हो कि हमारे जो किसान भाई हैं, जो पशुपालक हैं, वो स्टार्टिंग में सोचते हैं कि पहले साल से ही प्रॉफिट हो जाएगा या दूसरे साल से प्रॉफिट हो जाएगा, तो ये आपको बिल्कुल नहीं सोचना है। दो से तीन साल आप मेहनत करिए, इसमें आपको प्रॉफिट दो से तीन साल के बाद देखने को मिलेगा। और अगर आप लोन लेके बिज़नेस भी करना स्टार्ट करना चाह रहे हो तो आपका दो तीन साल के बाद आपका प्रॉफिट होगा। अगर हमने इन बातों पे आपने ध्यान दिया, जैसे आपने अच्छा मैनेजमेंट रखा, आपके पास अस्सी नस्ल के पशु है और जो भी हमने पॉइंट बताए हैं उनको आप ध्यान में रख के अगर बिज़नेस ये कर रहे हो तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट होने वाला है। तो इसमें आप मेहनत करिए, आप स्टार्टिंग के पहले साल से ही आपको प्रॉफिट नहीं आएगा। अगर आप जैसे आपको धीरे धीरे एक्सपीरियंस भी हो जाएगा, अच्छे पशु आप ख़रीदारी करके लेके आते हैं, उनका अच्छा रख रखाव करते हैं और <clears throat> आपका जो दूध है दोस्तों, आपको कोशिश करनी है कि दूध जो आप किसी को बेचते हो डेयरी में, कहीं पे बड़ी डेयरी में जाके बेचते हो, तो ये भी ध्यान रखना है कि आपका किस भाव में दूध जा रहा है। तो आप एक दूसरी कोशिश भी कर सकते हो कि आप है ना दोस्तों, इनके आप प्रोडक्ट बना के बेचिए, जैसे मिठाई हो गया या पनीर हो गया, बाकी जो अदर कोई प्रोडक्ट बनते हैं दूध से तो वो आप बना के बेचेंगे तो उसमें आपको डबल प्रॉफिट होगा। तो ये चीज़ें आपको बहुत ध्यान रख लेनी है। आप छोटी सी शॉप ओपन कर सकते हैं जिसमें आप ये दूध से बने प्रोडक्ट बेच सकते हैं। ये भी आप एक छोटे लेवल पे काम शुरू कर सकते हैं ताकि आपका जो मार्जिन होगा, प्रॉफिट होगा, वो आपका बढ़ जाएगा। या फिर आप ऐसा कर सकते हो, अगर आप आपका गांव में डेयरी फार्म बिजनेस है तो आप शहर में जाके दूध आप सेल कर सकते हो अपना, जहाँ पे आपका प्रॉफिट जो है पच्चीस से तीस परसेंट तक आपका बढ़ बढ़ सकता है अगर आप अपने नज़दीकी किसी शहर में अपना ये दूध सेल करते हो तो। इस तरह से बहुत सारे जो पॉइंट हमने दोस्तों आपको बताए हैं, कवर किए हैं, तो उन चीज़ों पे आपको ध्यान रखना है कि आपको कैसे रख रखाव करना है, अच्छे नस्ल के पशु होने चाहिए, आप दूध से कोई अन्य प्रोडक्ट बना के बेचेंगे तो आपका प्रॉफिट डबल हो जाएगा। या आप अपने किसी नज़दीकी शहर में जाके दूध बेच सकते हैं, या आप किसी होटल में या किसी रेस्टोरेंट में कॉन्ट्रैक्ट कीजिए, आप उनको डायरेक्ट दूध सेल कर सकते हैं, तो उसमें भी आपका प्रॉफिट बीस से पच्चीस परसेंट बढ़ जाएगा। तो इस तरह से अगर आप काम करते हैं तो दोस्तों आपका जो बिज़नेस है बिल्कुल डेयरी फार्म का सफल होगा और आपका घाटे में कभी नहीं जाएगा। तो video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। video को बाकी दोस्तों के साथ शेयर करें और video को लाइक भी ज़रूर करें। इसी तरह की video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।